Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। एक डाउट आया है यहाँ पे, चैप्टर है गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म वाला क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एक इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का चार्ज Q इक्वल टू E होता है, इलेक्ट्रॉन का charge Q equal to E हुआ करता है, जो 100 वोल्ट द्वारा त्वरित हो रहा है, मतलब इस पर लगाया गया वोल्टेज V बराबर कितना है, 100 वोल्ट है, ये है, वोल्ट में V को बड़ा लिखा जाता है, 100 वोल्ट। तो 100 वोल्ट द्वारा, मैंने इसलिए ऐसा लिख दिया क्योंकि आप इसको वेग ना समझ जाएँ, और अगर मैं वेग लिखता तो स्मॉल we लिखता, क्या लिखता, तो यहाँ पे वेग अगर स्मॉल है, चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करता है तो इलेक्ट्रॉन द्वारा किए गए पथ की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। भाई मैंने आर बराबर पथ की त्रिज्या पढ़ा रखा है, आर बराबर होता है एम वी अपॉन कितना, क्यू बी। यहाँ एम वी फॉर वेग होता है, याद है आपको, यहाँ पे M V for upon Q B, M V for वेग हुआ करता है। अब देखिए जरा, आप जानते हैं कि इसको अब बोलोगे सर हमारे पास वेग तो है नहीं, हमारे पास तो ये है। So R equal to M V क्या होता है, संवेग। क्या होता है एम वी का मतलब, संवेग अपॉन कितना, क्यू बी। अब याद कीजिए क्लास इलेवेंथ की पढ़ाई, क्लास इलेवेंथ में आपको पढ़ाया था ऊर्जा ई बराबर होता है one upon two M V square, बोले हाँ है ना, तो ऊर्जा बराबर हुआ करता है one upon two M V square. तो यदि मैं यहाँ पे एम का मल्टीप्लाई कर दूँ और टू को इधर ले जाऊँ तो टू ई बराबर हो जाएगा एम वी स्क्वायर, बोलो हाँ, और टू एम ई बराबर हो गया एम स्क्वायर वी स्क्वायर, बोलो हुआ कि नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, M square V square, M square V square मतलब पी का स्क्वायर, हाँ है ना, पी का स्क्वायर, तो पी का स्क्वायर बराबर हो गया कितना, टू एम ई, तो पी इक्वल टू बोलो अंडर रूट कितना आएगा, टू एम ई। आई बात समझ में ना, P equal to under root two M E. तो यहां पर जो P बैठा है, यहां पर R की जगह मैं एक अंडर रूट में क्या रख सकता हूं, टू एम और क्या बेटा E अपॉन कितना, क्यू बी। अब आप कहोगे सर E तो पता नहीं है, ऊर्जा अपन को पता नहीं है, तो ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, किसी आवेशित कण की ऊर्जा क्या होती है, ऊर्जा बराबर Q into V, Q into V. पढ़ाया चैप्टर नंबर वन में, U equal to Q into V. किसी दिए गए वोल्टेज में अगर Q चार्ज है तो उसकी ऊर्जा कितनी होती है, Q इंटू वी। तो यहां पर E की जगह मैं क्या रख सकता हूं, Q इंटू वी। तो R equals to under root two M Q और इंटू कितना, V अपॉन कितना, Q इंटू B। अब यहां पर Q की जगह इलेक्ट्रॉन है, Q की जगह क्या है, तो जहां जहां Q है वहां वहां इलेक्ट्रॉन पुट कर दीजिए। तो R is equals to under root two, यहां पे M, यहां पे E, यहां पे V और नीचे कितना, E इंटू B। हाँ तो बस इसको पुट कर दीजिए, है ना। और अब आप क्या कर सकते हैं, देखिए एक E ऊपर है और E नीचे है, तो ध्यान से देखा जाए तो ये क्या है, अंडर रूट E का होल स्क्वायर है, बोलो हाँ, अंडर रूट E का, तो एक रूट से एक रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो फाइनली आपके पास फॉर्मूला बन गया Under root two M V upon E और मल्टीप्लाई बाई कितना? वन बाई बी, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला बन गया है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, है ना, यही आपका आंसर आ जाएगा। वैल्यूज पुट कर दीजिए जो जो दी गई हैं, ये बन जाएगा। देख लो बेटा एक बार, क्लियर है कि नहीं है?
ऐसे यहाँ से।
यहां से, यहां से इस लाइन से देखिए बेटा कैसे करेंगे।
Yes.
ई टू एम ई यहां से पुट किया मैंने under root two M E, तो आर बराबर two M E upon Q B. E की जगह विद्युत स्थिति, स्थिर विद्युत ऊर्जा क्या होती है? Q into V, Q into V.
Yes.
यदि भूल गए हो तो याद कर लो, विभवांतर बराबर कार्य बटे क्या? आवेश, है ना। प्रति एकांक आवेश को लाने में किया गया कार्य विभवांतर होता है। तो कार्य बराबर होता है विभवांतर गुणे आवेश। W इक्वल टू कितना? Q into V. तो Q यहाँ पे W equal to Q into V, क्योंकि कार्य बराबर ऊर्जा, कार्य बराबर ऊर्जा। तो यहाँ पे E की जगह मैंने क्या रख दिया? Q into V, और नीचे Q भी है, हाँ या ना। अब देखो, अब Q की जगह हमारे पास इलेक्ट्रॉन है, क्या है?
Electron.
इलेक्ट्रॉन। तो Q की जगह मैंने E रख दिया, तो E यहां और E यहां, हाँ या ना। नीचे क्या था अपने पास? E B, नीचे था E इंटू बी। अब ध्यान से देखो, मैं इसको लिख दूं under root two M V, तो मेरे को रूट ई बाहर लेना पड़ेगा कि नहीं लेना पड़ेगा?
Yes yes.
क्योंकि रूट ई तो था अंदर और नीचे ई है, तो क्या मैं ई को दो बार रूट ई नहीं लिख सकता हूं?
लिख सकते हैं।
इंटू बी, इससे ये क्या हो गया?
कैंसिल।
बन गया भाई, देख लो कोई दिक्कत, बन जाएगा ना।
Yes sir.
बस तो ये आ गया, इसको मैंने साथ में लिख दिया under root two M E, अब sorry two M V, V कौन सा? वेग वाला, हाँ हाँ कैपिटल वी, कौन सा?
विभवांतर। विभवांतर।
कैपिटल वी। देखो स्मॉल we तो गायब हो गया ना, स्मॉल we तो यहीं गायब हो गया, मोमेंटम बन गया उसका, है ना, मोमेंटम मतलब संवेग बन गया। और अपॉन में क्या आएगा बोलो? ई यहाँ पे, और साथ में बाहर क्या आएगा? वन अपॉन बी, समझ गया ना? तो हो गया, दो दो बार लिख दिया आपने। चलो नोट कर लो इसको, फोटो ले लो इसका। इस तरीके से सवाल करेंगे। इसमें पूछा गया था कि इसका त्रिज्या क्या होगी, इससे त्रिज्या क्या होगी, तो इस तरीके से त्रिज्या आ जाएगी, ठीक है। हाँ जी बेटा,
और इसकी एक गति ऊर्जा हाफ एम we square से निकाला है।
हाँ तो क्या दिक्कत है भाई, गतिज ऊर्जा तो इसी से निकालेंगे ना।
सर मतलब गतिमान आवेश की होती है one by two mu square
हाँ वन अपॉन टू, हाँ तो भाई साहब देखो एक बात बताओ, one upon two M V square, इसमें आपको वेग दिया है कि नहीं दिया?
Q square.
एफ दिया है हाफ एम वी स्क्वायर। हम्म बेटा देखो वो कब लगता है? वो तब लगता है जब आपको वेग ना दिया हो। पहले इसको फोटो खींच लो फिर मैं बताता हूं।
अब इनका सवाल सुनिए आप, इनका सवाल क्या है, फिर इसके बाद मैं जवाब देता हूँ। इन्होंने पूछा है कि सर <coughs> आपने हमें जो <coughs> साइक्लोट्रॉन वाला फॉर्मूला बताया था, गतिज ऊर्जा में ये फॉर्मूला क्यों लगा? इसको रफ कर दूँ? नकुल, रफ कर दूँ इसको? चलिए मैं पूरा सवाल पढ़ देता हूँ पहले, उसके बाद मैं आपको आंसर समझाऊँगा। पहले पूरा सवाल देख लो। उदाहरण नंबर छह, नवबोध भौतिकी उदाहरण नंबर छह, छह गुणे दस की पावर माइनस चार टेस्ला, मतलब चुंबकीय क्षेत्र दिया गया है छह गुणे दस की पावर कितना माइनस चार, ये टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र दिया गया है कि लंबवत कोई इलेक्ट्रॉन तीन गुणे दस की पावर सात मीटर पर सेकंड, मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन का जो वेग दिया गया है थ्री इंटू टेन की पावर सेवन मीटर पर सेकेंड के वेग से लंबवत प्रवेश करता है इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान दिया गया है कितना, nine point nine into ten की पावर माइनस थर्टी वन, सब कुछ लिख दिया है, नाइन इंटू टेन की power minus thirty one kilogram ये इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, और इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी लिख दिया बेचारे ने one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम का चार्ज है। कह रहा है इसके पथ की त्रिज्या क्या है, तो भैया पथ की त्रिज्या आर बराबर होता है M V upon Q B, होता है कि नहीं होता? एम पता है, वी पता है, क्यू पता है और बी पता है। क्यू मतलब ई, क्यू मतलब ई, भाई आवेश क्या है, इलेक्ट्रॉन है ना, और बी भी तो पता है, रख दोगे नहीं रख दोगे? तो दो कौड़ी का क्वेश्चन सबसे पहले इसका आर आ गया, आ जाएगा ना आर. सॉल्व करने पर आर की वैल्यू कितनी आ रही भाई साहब, 0.28 मीटर, यानी कि 28 सेंटीमीटर। चलो भैया आर आ गया। अब इसके बाद बोला इसकी आवृत्ति ज्ञात करो, इसकी क्या करो आवृत्ति, तो मैंने टी पढ़ाया था, T equal to two pi M upon Q B, याद आया? तो आवृत्ति बोले तो वन अपॉन टी, बोले तो nu equal to Q B upon कितना, टू पाई एम। क्यू पता है, बी पता है, टू पता है, पाई पता है, एम भी क्या है पता है, छाप दो, आंसर आ जाएगा आवृत्ति। तो आवृत्ति सॉल्व करने पर कितनी आ रही है भाई साहब, आवृत्ति आ रही है सत्रह मेगा हर्ट्ज। कितनी आ रही है, सत्रह मेगा हर्ट्ज, मतलब सत्रह इंटू टेन की पावर छह, मेगा मतलब दस की घात छह हर्ट्ज। बोलो क्लियर है कि नहीं है? लास्ट में बोला ऊर्जा ज्ञात करो, लास्ट में क्या बोला गया है बेटा, तुम पूछ रहे हो मुझसे हाफ एम वी स्क्वायर, बेटा बोलो हाँ। अगर अपन को वेग ना पता होता तो अपन यहां वाला फॉर्मूला लगाते, यहां से v निकालते तो ये बनता Q B R upon M. तो v को तब गायब करते थे जब वेग पता नहीं होता था, जब त्रिज्या पता होती थी। मतलब अपन करते थे वन अपॉन टू एम और यहां पर आता था क्यू बी आर अपॉन कितना, एम का होल स्क्वायर। बोलो हाँ। अब तुम मेहनत कर भी लोगे तो तुमको तो मिलना तो वही है ना, क्या मिलना है, ये वेग।
भाई क्यू रखोगे, क्यू पता है, बी पता है, आर पता है, एम पता है, बोलो हाँ। क्यू पता है, बी पता है, आर पता है, और क्या पता है? एम। मतलब पहले तुमने आर निकाला, क्या निकाला? आर निकालने के लिए काय का इस्तेमाल किया? वेग का। काय का इस्तेमाल किया? अब आर निकाल लिया, वेग का इस्तेमाल किया। अब उसी आर को जो निकाल चुके हो उसका इस्तेमाल करके वेग निकाल रहे हो। काय को निकालें? डायरेक्ट तो वेग दिया है ना, तो half M V square direct लगाओ ना, बोलो हाँ या ना। इतनी मेहनत क्यों करोगे जब कोई चीज डायरेक्टली दी गई है? भाई उस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके ना ये बना, भाई वी की वैल्यू पुट करके ये बना ना। और ये हमने कब की सुविधा के लिए बनाया था? जब हमको त्रिज्या पता हो मगर वेग पता, तो तब लगाओ। समझ गए? टिकिया फोड़ने से काम बन रहा, परमाणु बम क्यों चलाएँ भाई साहब, कोई दिक्कत बन जाएगा ना। ठीक है, तो इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। <clears throat> नोट कर लो, हो गया सारे। चलो भाई साहब, तो ये रहा भाई साहब चुंबकत्व के बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आज आप लोगों ने पूछे, है ना। साइक्लोट्रॉन आवृत्ति पर एक क्वेश्चन कराया भाई साहब ने, एक त्रिज्या का पूछ लिया, एक आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछ लिया वो वाला फॉर्मूला, है ना। और तो याद कर लो बेटा, P बराबर होता है टू एम ई, कई जगह आएगा आज, कई जगह आएगा, P बराबर टू एम ई, ये फॉर्मूला याद कर लो क्लास इलेवेंथ का। और स्क्वायर कर दो तो P square equal to two M E, बोले तो E बराबर P square by two M. Physics की जान है ये फॉर्मूला, बहुत जगह आता है। डन, ठीक।